हेलो एंड ग्रेट welcome. आज मैं आपको बताऊंगी हिस्ट्री फाइनल ईयर बीए के जो भी सिलेबस है उसके बारे में डिस्कस करेंगे एंड अगर पॉसिबल हुआ तो हम इसी ई लेक्चर्स को ही कंटिन्यू करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं विदाउट एनी डिले। सबसे पहले देखिए जो आपका एग्ज़ाम रहेगा उसके अंदर आपके पास जो अलग अलग सेक्शंस के अंदर यहाँ पर पार्ट वन दिया हुआ है, यानी कहने का मतलब है ये यूनिट हो जाएगा और इसके अंदर आप देख सकते हैं थ्री चैप्टर्स हैं। अगर चैप्टर नंबर वन की बात करते हैं उसके अंदर दिया हुआ है, चैप्टर का नेम है यूरोप में सामंतवाद से पूंजीवाद में संक्रमण, यानी किस तरह से ये बदलाव हुआ, कैसे कैसे ये चेंजेस हुए, ये सब हम यहाँ पर पढ़ेंगे। सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए यूरोप कॉन्टिनेंट के बारे में, क्योंकि आपका 16 मार्क्स का जो है मैप से ही क्वेश्चन आएगा कि कहाँ पर ये सब चीज़ें चली थी, लाइक सामंतवाद कहाँ से शुरू हुआ, पूंजीवाद क्या हुआ, ये सब मैं आपको एक्सप्लेन करूँगी। लेकिन सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए यूरोप, लाइक इंडिया की अगर हम बात करते हैं तो इंडिया है हमारा एशिया कॉन्टिनेंट के अंदर। उसी तरह से यूरोप के अंदर कौन से देश हैं, यूरोप के अंदर लाइक इटली हो गया, फ्रांस हो गया, पुर्तगाल हो गया, स्पेन हो गया, ये सभी कंट्रीज़ है। अभी अपकमिंग स्लाइड्स में देख देखेंगे हम किस तरह से इसमें हैं जो भी कंट्रीज़ इंक्लूड हैं। अब बात आती है यहाँ पर सामंतवाद का मतलब क्या होता है। सामंतवाद देखिए, जहाँ पर भी आपको अगर वाद शब्द मिल जाए, जैसे कि मैंने यहाँ पर लिखा सोशलिज्म, सोशलिज्म का मतलब होता है समाजवाद, या मैंने लिखा कैपिटलिज्म, कैपिटलिज्म का मतलब होता है पूंजीवाद। यानी किसी भी तरह का अगर यहाँ पर शब्द आ जाता है वाद, तो मैं ये बता रही हूँ आपको, तो इसका मतलब होता है ये एक आइडियोलॉजी है। आइडियोलॉजी का मतलब होता है विचारधारा है। सोशलिज्म नाम से ही है, जो सोसाइटी के बारे में सोचे, मीन्स सोशल वेलफेयर की बात जिसमें की जाए, समाज कल्याण की बात की जाए, वो सब चीज़ें आ जाती हैं सोशलिज्म के अंदर। लाइक हम बात करें कि हमारी जो सेंट्रल गवर्नमेंट होती है या स्टेट गवर्नमेंट होती है, वो पॉलिसीज़ बनाती है, वो नीतियों को बनाती हैं, सो that कि जितने भी सिटीजन्स हैं उन सब का अपलिफ्टमेंट हो, वो सब क्या कर सके, अपना कहने का मतलब है प्रोग्रेस कर सके। तो उसी तरह से यहाँ पर सामंतवाद आया था। सामंतवाद जो था ये ज़मीन से जुड़ा हुआ हम कह सकते हैं एक, इसमें क्या होता था कि मान लीजिए, जैसे मैं आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करती हूँ कि फ्यूडलिज्म बोलते हैं इसको इंग्लिश में।
ज़मीन का कोई भी एक आपको पार्ट दे दिया जाता था और उसके ऊपर क्या होता था, खेती करनी होती थी। और वो खेती जो होती थी वो किस, कौन करते थे, कृषक करते थे। और इसमें एक हमेशा बनता था, एक पिरामिड बनता था, यानी इस तरह से पिरामिडल स्ट्रक्चर बनता था जिसमें सबसे ऊपर होते थे किंग यानी राजा, और राजा जो होते थे वो ज़मीन अपनी दे देते थे किनको, बाकी जो नॉवेल्स होते थे, नाइट्स होते थे, उनके नीचे जो भी सामंत होते थे उनको दे देते थे। एंड फाइनली ये देते थे नोबल्स को, एंड नोबल्स जो होते थे वो दे देते थे जो कृषक होते हैं, जो पीसेंट्स होते हैं। सबसे दयनीय स्थिति भी पीसेंट्स की थी, कृषकों की थी, क्योंकि इन्हें ना तो सैलरी दी जाती थी, ना ही इनके साथ मतलब एक अच्छा व्यवहार किया जाता था। तो सबसे ज़्यादा अगर क्वेश्चन ये आए कि सामंतवाद में सबसे निचले स्तर पे कौन थे, तो वो थे कृषक। जब चैप्टर में हम पर्टिकुलर एक्सप्लेन करेंगे तो जानेंगे सामंतवाद कहाँ से शुरू हुआ, क्या होता था इसके बारे में। तो पूंजीवाद का मतलब क्या होता है? पूंजीवाद का मतलब होता है कैपिटलिज्म, जिसमें कि मेन जो मकसद होता है इंडस्ट्रियलिस्ट का वो क्या होता है, वो होता है पैसा कमाना। इंडस्ट्रियलिस्ट का मेन जो पर्पस होता है पूंजीवाद के अंदर वो रहता है पैसे को कमाना। और इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल जो है, जो इकोनॉमी फ्लोरिश हुई थी अमेरिका के अंदर, तो वो सबसे अच्छा एग्जाम्पल था पूंजीवाद का। तो यहाँ पर देखिए ट्रांजिशन, यहाँ पर किस तरह से चेंज होता है। ट्रांजिशन का मतलब होता है यहाँ पर चेंज कैसे होगा, किस तरह से सामंतवाद, रोमन एम्पायर डिक्लाइन करने के बाद किस तरह से सामंतवाद आता है, फिर पूंजीवाद में चेंज हो जाता है यूरोप में स्ट्रक्चर। देन हमारा जो सेकंड चैप्टर रहेगा वो है पुनर्जागरण, जिसको हम बोलते हैं रेनेसेंस। अब देखिए नाम से ही है पुनर्जागरण, यानी हो सकता है इससे पहले, पुनः का मतलब देखिए क्या होता है, पुनः का मतलब होता है दोबारा से, जागरण मतलब जागना। तो अब इसका मतलब हो गया कि दोबारा से जागना। It means कि पहले का कोई ना कोई समय तो होगा जिसमें कहीं ना कहीं क्या आ गई होगी, निराशा आ गई होगी। तो फिर से दोबारा से जब जागरण होता है, मीन्स दोबारा से जब यूरोप के अंदर प्रोग्रेस होती है, नए नए वैज्ञानिक आविष्कार होते हैं, साइंटिफिक रेवोल्यूशंस आ जाती हैं, कवि जो होते हैं अच्छी अच्छी कविताओं को लिखते हैं, तो लोगों में एक नई एनर्जी सी आ जाती है। तो वही चीज़ यहाँ पर बताई हुई है, पुनर्जागरण के बारे में बताया हुआ है कि किस तरह से पहले जो समाज के अंदर निराशा हताशा आ गई थी वो फिर किस कैसे एक नई एनर्जी की फॉर्म में चेंज हो जाती है। जब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन होता है, औद्योगिक क्रांति होती है, तो ये सब चीज़ें हम इसके अंदर पढ़ेंगे। नेक्स्ट जो चैप्टर आएगा पार्ट थ्री के अंदर वो आएगा धर्म सुधार आंदोलन। आप देखिए धर्म जो होता है ना वो हमेशा कैसा हमें रास्ता दिखाता है, एक न्याय का रास्ता दिखाता है, सही रास्ता दिखाता है। लेकिन कई जो लोग होते हैं वो धर्म में बहुत सारी इविल्स को जोड़ देते हैं। तो इविल्स का मतलब होता है बुराइयों को जोड़ देते हैं, किस तरह से इनको दूर किया जाएगा, किस तरह से जो क्रूसेड थे यानी धर्म युद्ध चलाए गए। जब भी धर्म युद्ध की बात आती है तो आप देख सकते हैं कि महाभारत देखिए ये कितना बड़ा एक धर्म युद्ध था। अधर्म के ऊपर किस तरह से यहाँ पर मतलब जीता गया। कौरवों और पांडवों के बीच में जो युद्ध हुआ था उसमें कैसे कौरवों ने गलत नीतियाँ जो चलाई थी या गलत अन्याय किया था पांडवों के साथ, तो किस तरह से धर्म युद्ध करके उन्हें हराया गया। और यहाँ पर हम पढ़ेंगे यूरोप के बारे में और बाकी भी जो वर्ल्ड लेवल पे ये सब चीज़ें चल रही थी, क्या-क्या सुधार आए। नेक्स्ट जो यूनिट रहेगा वो है पार्ट टू, जिसमें हम देखेंगे सोलहवीं शताब्दी के दौरान क्या-क्या आर्थिक विकास हुए थे। आर्थिक का मतलब हो जाता है पैसे से, इकोनॉमी से रिलेटेड क्या-क्या डेवलपमेंट हुई थी, क्योंकि उस टाइम पुनर्जागरण आ गया था तो फिर से हर चीज़ जो थी वो बहुत प्रॉपर वे से चलने लग गई थी। नेक्स्ट जो पढ़ेंगे हम चैप्टर नंबर फाइव के अंदर पुरानी उपनिवेशिक व्यवस्था, ओल्ड कॉलोनियल सिस्टम। अब इसका मतलब क्या होता है? उपनिवेशिक का मतलब होता है कॉलोनी बना लेना। कॉलोनी बना लेना कहने का मतलब है कॉलोनियल फॉर्म कैसे होता है, जैसे कि भारत की अगर हम बात करते हैं, अपने कंट्री की अगर हम बात करते हैं तो हम कॉलोनी थे, हम उपनिवेश थे किसके? ब्रिटेन के। लगभग लगभग 200 साल तक हम इनके गुलाम रहे और फाइनली 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत जो है वो आज़ाद हुआ यहाँ पर जो ब्रिटेन साम्राज्य था उससे। तो कॉलोनी यानी किस तरह से उपनिवेश बनाए गए। देखिए यहाँ पर क्या होता है कि जब एक तरह से पूरी निराशा आ जाती है यूरोप के अंदर, फिर दोबारा से जो पुनर्जागरण होता है, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हो, होता है, तो वहाँ पर एक्चुअली क्या होता है कि रॉ मटेरियल की ज़रूरत पड़ती है। रॉ मटेरियल का मतलब होता है कच्चा माल चाहिए, किसी भी चीज़ को बनाना है तो कच्चा माल चाहिए। मान लीजिए अगर हमें ब्रेड बनानी है तो ब्रेड के लिए कच्चा माल क्या रहेगा, मैदे की बात कर सकते हैं। अगर वीट बनाना है, गेहूँ, उसके लिए कच्चा माल रहेगा। तो ये सब चीज़ें कहाँ से आती है? वीट का प्रोडक्शन जो है वो आ, मतलब खेती से होगा ना, यानी प्रोडक्शन जब अच्छा होगा तो रॉ मटेरियल इसके लिए क्या हो गया, वीट हो गया ऑब्वियसली। तो ये चीज़ बताई हुई है, रॉ मटेरियल नहीं था यूरोप के अंदर, तो इन्होंने बाकी की जो आसपास वाली कंट्रीज थी उनको कहीं ना कहीं निशाना बनाया, उनको उपनिवेश बनाया। आपने कभी चैप्टर भी पढ़ा होगा कि किस तरह से वो व्यापार करने आए थे, जिसमें चैप्टर का नाम होता है ट्रेड टू टेरिटरी। ट्रेड का मतलब होता है व्यापार। हमें पता है ईस्ट इंडिया कंपनी व्यापार करने आई थी और किस तरह से इन्होंने ये देखा कि इंडिया के जो राजा हैं वो तो आपस में लड़ते झगड़ते रहते हैं, क्यों ना इनके अंदर फूट डाली जाए और हम ही टेरिटरी जो होती है यहाँ का शासन संभाल ले, और कहीं ना कहीं पूरी तरह से ये कामयाब भी हुए थे इस काम में। नेक्स्ट जो अध्याय छः है, चैप्टर नंबर सिक्स है, उसमें है वाणिज्यिक क्रांति यानी मर्केंटाइल रेवोल्यूशन। किस तरह से वाणिज्य, जब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, हरित मतलब इंडस्ट्रियल मतलब उद्योगों, औद्योगिक क्रांति जब आ गई थी तो किस तरह से बहुत बड़ा एक चेंज, एक बदलाव आ गया था, ये सब चीज़ें यहाँ पर हम पढ़ेंगे। ओके, जो पार्ट थ्री है उसके अंदर है वैज्ञानिक क्रांति यानी साइंटिफिक रेवोल्यूशन। जैसे कि इसमें बताया हुआ है न्यूटन के आविष्कार जो हुए थे, न्यूटन के आविष्कार आपने ज़रूर पढ़े होंगे अपनी प्रीवियस क्लासेस में, स्कूल डेज में। न्यूटन के तीन लॉ होते थे, न्यूटन का first law, second law, third law, और इसके अलावा और भी बहुत सारे जो साइंटिस्ट थे, जो वैज्ञानिक थे, वो अपनी अपनी क्या न्यू न्यू इनोवेशन जो होती है, इनोवेशन का मतलब होता है नए नए इन्वेंशंस, नए नए आविष्कार करने लग गए थे। तो ये हम चैप्टर पढ़ेंगे। देन चैप्टर नंबर एट्थ जो है वो है गौरवपूर्ण क्रांति, ग्लोरियस रेवोल्यूशन। लाइक अगर हम बात करें कि फ्रांस की क्रांति हो गई, अमेरिका ने क्रांति की, ये सब चीज़ें जो होती है इनके बारे में हम पढ़ेंगे। And then chapter number ninth जो है वो है औद्योगिक क्रांति, इसको बोलते हैं इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन। अगर ये क्वेश्चन आए कि सबसे पहले दुनिया में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन कहाँ पर हुआ, तो ये था आपका आंसर होगा इंग्लैंड के अंदर हुआ। इंग्लैंड में, इंग्लैंड में भी अगर पर्टिकुलर जगह पूछी जाए कहाँ पर हुआ, तो आप कहेंगे मैनचेस्टर के अंदर हुआ। मैनचेस्टर जो है वहाँ पर सबसे पहले जो है इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हुआ, औद्योगिक क्रांति आई। क्रांति का मतलब ये होता है कुछ बहुत बड़ा बदलाव आ जाए, कुछ चेंज आ जाए एकदम से, जिसमें कि कोई पुराना जो सिस्टम चला आ रहा था वो सिस्टम ही ब्रेक हो जाए। तो ये सब यहाँ पर होगा, हम पढ़ेंगे। एंड देन चैप्टर जो टेंथ है उसके अंदर है एग्रीकल्चरल रेवोल्यूशन यानी कृषि क्रांति जो होती है। दुनिया में कृषि जो होती है ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि अगर प्रोडक्शन ही नहीं होगा तो हमारी जो पॉपुलेशन है उसके लिए खाना ही नहीं मिलेगा। तो किस तरह से इनको अच्छा मतलब खाद वगैरह डाल के, कृषि के नए नए उपकरण ला के लोगों को अच्छा, जो स्पेशली जो किसान होते हैं उन्हें क्रेडिट कार्ड देकर या कुछ इस तरह से क्रांति लाई जाए सो that कि वो अपने जो भी मतलब उनको टूल्स वगैरह जो भी चाहिए हैं, औजार चाहिए हैं या आ, मतलब जो भी चीज़ें उनको चाहिए होती हैं वो यूज़ कर सके। तो यहाँ पर हम देखेंगे दुनिया में हरित क्रांति के जो पिता हैं वो बोला जाता है नॉर्मन ई बोरलॉग को, नॉर्मन ई बोरलॉग। और इसके अलावा अगर इंडिया की बात करें तो इंडिया के जो हरित क्रांति के फादर हैं वो हो जाएंगे एम एस स्वामीनाथन। मैं यहाँ पर लिख देती हूँ, I think आपको नहीं दिख रहा होगा, M S Swaminathan. M S Swaminathan को बोलते हैं हम इंडिया के फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन, हरित क्रांति के पिता। बहुत इंपॉर्टेंट और इजी से चैप्टर हैं। ओके, नेक्स्ट जो पार्ट फोर है ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से 16 मार्क्स का क्वेश्चन आएगा। अब देखिए इसमें है पुनर्जागरण के महत्वपूर्ण केंद्र, रेनेसेंस। पुनर्जागरण का अगर केंद्र कहें तो वो है इटली, और इटली में हम अलग-अलग यहाँ पर देखेंगे कौन-कौन से उसके केंद्र रहे। उसके बाद है धर्म सुधार आंदोलन की अगर हम बात करते हैं, रिफॉर्म, देखिए सुधार को यहाँ पर बोलते हैं रिफॉर्म। रिफॉर्म का मतलब ये होता है सुधार करना, कुछ नया परिवर्तन लाना, इसको हम देखेंगे। Then है औद्योगिक क्रांति से संबंधित प्रमुख केंद्र जो हैं, जहां पर इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन सबसे पहले हुआ और किस तरह से वो यूरोप के बाकी कंट्रीज में फैला। उसके बाद है यूरोप की वाणिज्यिक नीतियाँ, मर्केंटाइल पावर्स ऑफ यूरोप बोलेंगे, किस तरह से बिजनेस जो है वो किस तरह से फैला। और यूरोपियन यूनियन जो होता है यूरोप के देशों का एक समूह है और करंटली वर्तमान में इसके हैं 27 देश हैं। इसका बनना भी देखेंगे किस तरह से ये बना। तो सबसे इम्पोर्टेंट है देखिए मैप्स। मैप के बिना आप इन चैप्टर्स को बिल्कुल भी समझ नहीं पाएंगे। अगर आप मैप को कोरिलेट करेंगे तो बहुत आसान हो जाएंगी चीज़ें। सबसे पहले आपको ध्यान रखना है यूरोप के मैप को। वर्ल्ड का मैप तो आपने देखा ही होगा, लेकिन स्पेशली आपने फोकस करना है यूरोप को, क्योंकि आपके सिलेबस में है वर्ल्ड हिस्ट्री, विश्व के इतिहास को आपने पढ़ना है, क्या क्या चेंजेस हुए। तो यहाँ पर ये जो आप शेप देख पा रहे हैं, ये जो है जगह, इसको बोलते हैं रोम। ये है आपकी इटली, इटली इसको बोलते हैं इटली। यहाँ पर देखिए जो ग्रीन ग्रीन कलर का ये सब दिख रहा है आपको, ये है पानी, समुंदर है यहाँ पर। और इसके आसपास ये जो आप देख पा रहे हैं आइलैंड, इसको बोलते हैं। आइलैंड का मतलब होता है जब एक पीस ऑफ लैंड यानी ज़मीन का कोई टुकड़ा चारों तरफ से पानी से घिरा हुआ होता है तो उसको बोलते हैं आयरलैंड, यानी हिंदी में बोल सकते हैं द्वीप। ये जो द्वीप आप देख रहे हैं ये भी किसके हैं, ये भी हैं इटली के, ये भी है। और देखिए इसमें मिलन जो शहर है ना, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन का एक इम्पोर्टेंट सेंटर आज के टाइम में भी है।
फ्लोरेंस, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इटली में फ्लोरेंस में भी हुआ था industrial revolution. Rome, Roman empire आपने ज़रूर सुना होगा, रोमन साम्राज्य, ये जो रोम है ये भी देखिए इटली में ही है और आज के टाइम में भी आप ये जगह देख सकते हैं। नेपल्स हो गया, एड्रियाटिक सी है। और अगर मैं ये कहूँ कि दुनिया का सबसे छोटा देश कौन सा है तो वो है वेटिकन। और ये वेटिकन सिटी कहीं और नहीं है बल्कि आपको मिलेगी कहाँ पर, इटली के अंदर। यहाँ पर आपको वेटिकन सिटी भी मिलेगी जहाँ पर पोप आज भी यहाँ पर शासन चलाते हैं। तो ये छोटी-छोटी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं लियोनार्डो दा विंची का चित्र जो है फ्रांस के जो एक बहुत मतलब बहुत बड़े पेंटर के द्वारा बनाया गया। ये एक्चुअली मोनालिसा का पिक्चर है। ओके, मोनालिसा, ये मोनालिसा है और मोनालिसा का पिक्चर बनाया था लियोनार्डो दा विंची ने। ओके, तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ये है मैकियावेली, निकोलो मैकियावेली हैं और इन्होंने भी बहुत अच्छी अपनी राइटिंग्स लिखी थी। यानी यूरोप में जो भी महत्वपूर्ण रहे इंसान जिन्होंने अच्छी अच्छी राइटिंग्स लिखी, अच्छी अच्छी पोइट्री लिखी, नए नए आविष्कार किए, वो सब यहाँ पर आ जाते हैं, उनको एक पिक्चर में दिखाया गया है। ओके, तो यहाँ पर आप मैप देख सकते हैं यूरोप का, the geography of Italy and the Renaissance. यहाँ पर देखिए इंग्लैंड है ऊपर, ये स्पेन है, ये फ्रांस है, Europe, Holy Rome Empire, Holy मतलब पवित्र को बोलते हैं। और यहाँ पर है एल्प्स माउंटेन, ये है इटालियन पेनिनसुला। चलो मैं आपको बता देती हूँ ये पेनिनसुला वर्ड का मीनिंग क्या होता है। पेनिनसुला को बोलते हैं प्रायद्वीपीय। प्रायद्वीपीय का मतलब होता है जब एक जमीन का टुकड़ा तीन जगह से पानी से घिरा हुआ होता है उसको बोलते हैं पेनिनसुला। अभी मैंने आपको ये आइलैंड बताए थे। आइलैंड का मतलब होता है जहाँ पर चारों तरफ ही क्या होंगे, पानी होगा, लेकिन तीन तरफ जब पानी है तो उसको बोलते हैं पेनिनसुला। ये पोलैंड है, रशिया है, ये है बाइजेंटीन एम्पायर, ये भी एक साम्राज्य है जो यहाँ पर बताया हुआ है। और आपने क्या करना है स्टूडेंट्स, ये जो होता है ना मैप, इसकी प्रैक्टिस करनी है। जितना आप इन मैप्स की प्रैक्टिस करेंगे ना, जितना ज़्यादा आप अभ्यास करेंगे तो उतना ही आपको हेल्प रहेगी अपने मार्क्स को और ज़्यादा गेन करने में। देखिए यहाँ पर ये जो स्टार्टिंग में है ये पुर्तगाल है और पुर्तगाल से आपको पता है 1498 के अंदर वास्को डिगामा आए थे और वो कोच्चि के अंदर आए थे। देखो कहाँ पर है हमारा प्यारा इंडिया, ये तो चलो यूरोप का मैप हो गया, इसमें नहीं है, वर्ल्ड के मैप में अभी हम देखेंगे। ओके, then यहाँ पर ये जो है स्पेन पड़ जाता है, फ्रांस है, ये आपको अभी मैंने बताया था, ये इटली है।
और यहाँ पर ये जो है ये इंग्लैंड है, जहाँ पर आपको मैनचेस्टर शहर भी मिलेगा, जहाँ से इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन स्टार्ट हुआ था। तो आपने ज़्यादा से ज़्यादा इनकी प्रैक्टिस करनी है। मैप नहीं है कोई बात नहीं, खुद से एक बार बना लीजिए, मेन मेन डायग्राम ड्रॉ कीजिए, पानी कहाँ पर है, आपको मीन समुंदर कहाँ पर मिलेगा, कौन सा कैसा पार्ट है, वो थोड़ा थोड़ा माइंड में याद हो जाएगा। अब देखिए आपने ये अक्सर मैप देखा होगा, ये जो मैप है ये वर्ल्ड का मैप है, जिसमें से आपको पता है ये ऊपर वाला पोर्शन उत्तरी अमेरिका का है, ये जो है ये हो जाएगा साउथ यानी दक्षिण अमेरिका, ये आपके पास यूरोप है, इसको पढ़ना है आपने। इस यहाँ पर ये जो है ना ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये जो पोर्शन है। Then यहाँ पर ये है एशिया और ये है हमारा प्यारा इंडिया। मैं आपको बता रही थी कि वास्को डी गामा जो है ये देखिए पुर्तगाल से चले थे, यहाँ से क्रॉस करते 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 ये यहाँ पर आए थे 1498 के अंदर, यानी समुद्री यात्रा जो होती है इनकी यहाँ पर आ, मतलब एक तरह से भारत को खोजने की ख़त्म हुई थी। और बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, लाइक आप ऑस्ट्रेलिया को देख सकते हैं यहाँ पर। और ये जो कंट्री है, ये वाली जो कंट्री है ये है जापान। जापान अभी टोक्यो ओलंपिक्स हुए थे यहाँ पर, जापान की कैपिटल है टोक्यो। तो इन मैप्स को बार बार आपने प्रैक्टिस करनी है। अब देखिए यहाँ पर है ये पुर्तगाल, फिर है स्पेन, फिर ये देखिए ये देख सकते हैं फ्रांस, ये है इटली, ये है स्विट्ज़रलैंड, ये है बेल्जियम, ये है नीदरलैंड, ये है डेनमार्क, ये है आयरलैंड, ये है यूके। यूके इस तरह से जो बना हुआ है गर्ल की शेप में यूके। और ये ये जो है इसको आप बोलेंगे नॉर्दर्न आइलैंड। एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है आइसलैंड, देखिए आइसलैंड है, ये है Norway Sweden, Norway Sweden Finland, Norway Sweden Finland, ये आप याद कर सकते हो। और यहाँ पर डेवलपमेंट बहुत ज़्यादा और ठंड भी बहुत ज़्यादा पड़ती है क्योंकि पोल्स के पास वाला एरिया हो गया, रशिया में भी ठंड बहुत पड़ती है। ओके, ये है एस्टोनिया, लातविया, लिथुआनिया, ये पोलैंड है। ओके, ये जर्मनी है, ये चेक रिपब्लिक है, ऑस्ट्रिया है, ये स्लोवेनिया है, क्रोएशिया है, बोन्स बोस्निया है, ये मोंटेवेलिया है, सर्बिया है। सबसे पहले आप क्या कीजिए, जो इम्पोर्टेंट कंट्रीज़ हैं लाइक पुर्तगाल हो गया, लाइक स्पेन हो गया, फ्रांस हो गया, जर्मनी हो गया, इनको आप लोकेशन बार बार देखिए और रिवाइज कीजिए। यूक्रेन हो गया, बेलारूस हो गया, या बाद में भी देख सकते हैं, लेकिन मेनली आप ये देखिए कि किस तरह से जो इम्पोर्टेंट कंट्रीज़ है, लाइक इटली जो है, इटली आप देख सकते हैं कि शू टाइप शेप है, यानी जैसे बड़े वाले बूट नहीं होते विंटर में जो हम डालते हैं, वैसे आप कोरिलेट कर सकते हैं। ओके, ये टर्की है जिसको तुर्की बोलते हैं, तुर्की हिंदी में, और ये भी टर्की है। टर्की एक ऐसी कंट्री है जो अफ्रीका, जो यूरोप में भी पड़ती है और एशिया में भी पड़ती है, ये इंपॉर्टेंट है। और इसके साथ साथ रशिया भी एक ऐसी कंट्री है जिसका थोड़ा सा पार्ट जो है वो एशिया कॉन्टिनेंट में भी पड़ता है और अफ ए, ये क्या बोलते हैं, यूरोप कॉन्टिनेंट में भी पड़ता है, यानी ये दोनों का हिस्सा है। मुँह से अफ्रीका अफ्रीका निकल रहा था, सॉरी अफ्रीका नहीं है। तो मैं ये कह रही थी रशिया और टर्की दो ऐसी कंट्रीज़ हैं जिनका कुछ पोर्शन जो है वो एशिया में भी पड़ता है और यूरोप में भी पड़ता है। अगर टर्की की बात करते हैं, इतना सा पोर्शन जो है ये इसका यूरोप में पड़ता है, यूरोप महाद्वीप। ये यूरोप महाद्वीप मैंने आपको दिखाया है एंड वेरी इंपॉर्टेंट। तो स्टूडेंट्स आप जितना हो सके प्रैक्टिस कीजिए, क्योंकि प्रैक्टिस ही आपको परफेक्शन की तरफ लेके जाएगी। इसके साथ साथ मैं आपको एक चीज़ और दिखा देती हूँ, सिलेबस अगर हमारे पास यहाँ पर मैंने डाउनलोड किया हुआ है, ओके, तो वहाँ पर थोड़ा सा और क्लैरिफाई हो जाएगा। देखिए ये हमारी यूनिवर्सिटी के द्वारा जो एक तरह से रिकमेंडेड है, यहाँ पर history BA third year fifth semester history three zero two, जिसमें है rise of modern world option two. और यहाँ पर देख सकते हैं आपको टोटल नाइन क्वेश्चन दिए जाएँगे, जिसमें से आपको करने हैं फाइव क्वेश्चंस एंड सभी क्वेश्चंस कंपलसरी हैं। यहाँ पर देखिए ये सभी यूनिट वन जो मैंने अभी आपको बताया, यूनिट वन के अंदर आपको मिलेगा, देन यूनिट टू के अंदर है, यूनिट वन बताई मैंने आपको, unit two, unit three and unit four के अंदर आपको मैप्स मिलेगा यूरोप का। और यहाँ पर सजेस्टेड रीडिंग्स हैं, कहने का मतलब है कि जो बुक्स हैं वो आप ले सकते हैं कोई भी, अगर आप इंटरेस्टेड हैं इसमें से बुक्स के राइटर की, क्योंकि ये डाउनलोड किया हुआ सिलेबस है। इसके अलावा मैं आपको यही कहूँगी कि जितना हो सके आप प्रैक्टिस कीजिए, और बाकी मैंने आपको सिलेबस बता दिया है। कल से मैं आपको चैप्टर नंबर वन जो है, जो कि है आपका किससे रिलेटेड है, सामंतवाद से रिलेटेड है, वो मैं आपको बताऊंगी किस तरह से ये जो सामंत वाला जो सिस्टम होता है ये चला था। तो बुक्स जो है आप ले सकते हैं, आप मॉडर्न की ले सकते हैं, आप लक्ष्मी पब्लिकेशन की, आपको जो भी बुक अच्छी लगती है ना, इजी लैंग्वेज है जिसमें आपका सिलेबस मेंशन है, तो आप कोई भी बुक जो है वो ले सकते हैं। तो thank you so much for this class.